खाबर गोंडा उतर प्रदेश से हैं इंजेक्शन लगाने से भैस के बच्चे की हुए मात हमारे देश में कई ऐसे परिवार है जो अपने परिवार का पालन पोशर घर में पशू के सहारे चलाते हैं यानि गायों भैस के दूद बेश कर इन पशू के बच्चो को अपने बच्चो की तरह पालन करते हैं ताकि बड़ा होकर उनकी जीविका का साथन पर सके लेकिन उसे पशू के बच्चे की अगर एक दोक्टर की खिला पर माही से मौत हो जाए तो क्या बेतीगे उस परिवार पर खबर कट्रा बजार के गाव बन गाव का है जहां पर पशू चिक्रिस्ता द्वारा इंजेक्शन लगाने से एक घैस के बच्चे की मौत हो गई क्या पशू को लगाया जा रहा या फिर डॉक्टर के धैली में पड़ा कोई एक्सपाइरी डेट का इंजेक्शन था यह फिलहाल चार्ज कभी शह है पशू के सहारे अपनी परिवार का पालम पोश्चन करने वाला इस परिवार को क्या नियाई मिलता है या फिर नहीं तो वह आये डाक्टर कहीं कि टीका आवा है सरकारी टीका लगवाए तो बीमारी कोई ना आवे तो पत्वा हमारों गई रहा गाउमा घरवायन तो वह आई तो वह उच्छो बलबाउना एकिन वह सुई भर बद लगावे लागे तो वह बड़ी सुई के लगावा जाते हूं भाग चोटी वाली के लगाए देहिं तो फिर कावा तब फिर ओके तीनी वह इसके लगाए न अव च्छगडी के लगाए न कहीं सरकारी सुई आवा है यह साइद बीमारी बहुत चला है लगवाए लो सुई निंगनीख हमार सारे पस रहा है उनके च्छगडी के रह लगा भरिन सुई की नाई भरिन वो के दूई के लगाए बड़ी बहुत के लगावा जाते हुँ छटकाई लाग वो के लगाए पाई नहीं के लगाए रहे हैं वही घरी से पढ़िया हमान ना खाइस ना पीस बिमार सकारे सबहे का इनकी डाक्टर का बलाओ वही सुई लगाए फिर आए तब दस सुई लगाए छेसो सत्तर रुपय दवाई कई गया तब का बहुत फिर चला गए फिर आज फून मिल वावा गा तब फिर आए तो कई देखके कहिने कैस्या काई कर उस्या काई करे लागे अब मार में इस गीरी खतम है पांगा